करते हैं क्वेशन क्या कहता है तो प्रोड़क्ट अफ दू पॉजिटिव इंटीजर इस फिफिटीन हंड़ेट सेवंटीफाइव और उसके बीच का जो रेशियो है और उसके बीच का जो रेशियो है वो कितना है 9 इस टू 7 का रेशियो है उन दोनों पॉजिटिव इंटीजर के बीच तो हमसे पूछ रहा है कि जो smaller integer है उसकी value बताई है तो इसमें जो ratio है वो कितना है 9 is to 7 का तो हम जो value let करेंगे let कर लिया हमने कि दो values को दो positive integer को rate किया तो एक क्या हो सकता है 9x हो सकता है दूसरा क्या हो सकता है 7x हो सकता है प्वेशन में क्या कहता है कि 9x into 7x जो product है वो कितना है 1575 है it means 63x square 63x square वो कितने के बराबर हो जाएगा 1575 के it means जो यह x square हो जाएगा 1575 से 63 को divide कर देंगे तो यह value क्या अतनी आने वाली है यह आजाएगी 25 it means कि x की जो value आएगी वो आजाएगी 5 ठीक यहां से x की value क्या आगी 5 अब हमसे कह रहा है कि जो smaller value होगी वो कितनी हो नहीं वाली है integer तो 7x smaller है it means कि 7 into 5 35 जो है वो value होगी जो smaller integer की value है और वो है option 2 35 इस question का सही answer अजाएगी 25 जो है का मैं जाएगी 25 जो है पत्सक्राम सदूएगी 25 जो है अजाएगी 25 जो जो ह すब है Ber盛 UX